बिसमे इलाहिरो आप्माने रुख्यमा स्सलाम अलाइकुम एवर्ट सुमिद आप सब खेरियत चे होंगे तो आज हम यूटीब चैनल फजय के चैनले बना रहे हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लच्छेदार कीमा का चोरी जो के बहुत ही जबदस्त और खस्ता ब करेंगे तो अब चलिए बहुत ही जबदस्त लच्छेदार का चोरिया बनाना स्टार्ट करते हैं रेसीपी स्टार्ट करने से पहले छोड़ सु रिकेस्ट लाल सब्सक्राइब लन को क्लिक कीजे साथ दी गई बैल एकन को प्रेस कीजे तांके मेरी मैदा रेसीपी का नोट अब इसमें आट कर देंगे हाफ टी स्पून नमक या फिर अच्छी तरह से करेंगे मिक्स आपने इतनी अच्छी तरह से मिक्स करना है गी को मैदे के साथ के एक कंबाइंड सा हो जाए मैदा मतलब कि जब आप मुठी में रखें तो इस तरह से मुठी बन जानी चाहिए तो बन चुकी है और पानी का यूज हुआ है हाफ कप इस डो को त्यार करने में और अब क्या करेंगे कि ऑइल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे इस डो को ताकि इसके उपर पेपड़ी वगारा ना बने और इसे कावर करके रख देंगे ताकि अच्छी तरह से सैट हो और अब इसे अच्छी तरह से करेंगे mix जो के चिकन का है अब इसे इतना fry करेंगे कि जपता के कीमे का कलर चेंज नहीं हो चाता और half teaspoon black paper अच्छी तरह से mix करेंगे और इसे हम भूल लेंगे जब तक यह पानी dry नहीं हो जाता इतका सा पानी dry हो चुका है तो इसमें add कर दिया हमने एक medium size का प्याज जिसे हमने chop किया है अच्छी तरह से mix करेंगे अब इसके साथ ही हम add कर देंगे दो अदर अंडे और center में आपने add कर देना है two double spoon oil और इस तरह से हमने दो अदर अंडे fry कर लेने हैं इसी pan में हमने fry किया है क्यूंकि हमने stuffing में ही add करने हैं इसलिए हमने अलग से fry नहीं किये ने fry कर लेंगे अच्छी तरह से कीमे में जो पानी थब अच्छी तरह से हो चुका है dry और इसमें add कर दें और इस तरह जो हमने dough को set करने के लिए रखा था cover उपर से remove करेंगे और इस तरह से mashal आप एक सकते हैं कितनी जबदस से यह dough set हो चुकी है इसे इस तरह से हम निकाल लेंगे और एक जबदस सा पेड़ा बना लेंगे इस तरह से roll करते वे बहुत ही जबदस सा अब इससे क्य करेंगे कि पेड़े के हम चार पीसे कर लेंगे इस तरह से knife की मदद से equally करेंगे एक जैसे ही होने चाहिए डो के जो हमने four pieces की है अब छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे इस तरह से पेड़े हमने बना लिए है बेक पेड़ा लेंगे और दूसरों को हम उपर से cover करेंगे अब इस तरह से हम इसे थोड़ा से चिम्टा कर लेंगे finger की मदद से sideo से इस तरह से और नीचे हम dust कर लेंगे मैदा मैदा dust करने के बाद इस पेड़े को हम बेल लेंगे अच्छी तरह से बेलन की मदद से जिस तरह से हम normally रोटी को बेलते हैं इस तरह से बस आपने इसे बे या कोई भी कॉर्νεर नहीं रहना चाहिए अब इस तरह से हम एक कॉणर उठाएंगे और से सेंटर में लाएंगे पिर इसी तड़ा से प्रेस कर देंगे हलका सा और दूसरों के सतरह से और इसे भी हम हलिवा का सा करना है और फिर इस तरह से आपने दुबारा से अंदर की तरफ मतलब एक रोल टाइप आपने बनाना है इस तरह से रोल बना कर फिर आपने घ benz mah ग और फिर दुबारा से ही आपने मैंदा ड्रस करना है क्योंकि अगर आप अच्छी तरह से करेंगे जो हम layers बनाएंगे वह बहुत ही जबदास बनेंगी बिल्कुल वाजय दिखेंगे अब इस तरह से आपने इसे लंबाई में थोड़ा बढ़ा करना है उसके बाद आपने simply roll कर लेना है बहुत ही easy way में इसे press करते हुए आपने tightly सा एक roll बनाना है इस तरह से बहुत ही असानी से बन जाएगा इस तरह से roll बनाने के बाद आपने end में अच्छी तरह से कर लेना है C इस तरह से अब यह हमारा पेड़ा बन चुका है अब इस पेड़े के हमने बनाने है दो पेड़े इस तरह से आपने thread लेनी है जिसे धागा भी कहते है नॉर्मली लोग तो इस तरह से आप तो सबी पेड़े हमने बना ली हैं तो अब चलें बोख़त ही जबदर सी हमूद लेर्स वाली कचोरियां बनाना स्टार्ट क isterते हैं और इनको साइट पे इस तरह से गचोरी बिल चूका है इस तरह से हमें कटोरी लेंगे, जो नोर्मल هब हाने कि सभी क घर में बहुत यू असाने से होती है USD इस्थ में रखेंगे इस साथिके में एड़ी है, इस तरह से और इसे center में लाते हुए इस तरह से बहुत ही असानी से ही बन जाती है कचोरियां घर में पिर इस तरह से press कर देना है चीछा से seal कर देना है एक तरह से जब हम fry करें तो ऑईल बिल्कुल भी इन कचोरियों के अंदर ना जाए इस तरह से तो बहुत ही जबदर से ये कचोरी बन चुकी है इसी तरह से हम दूसरी कचोरी भी बना लेंगे इसमें इलाहरो अख्मार रखीम कचोरी को फ्राय करने के लिए कराई में में लिया और याई को बिलकुल हमने हल्का संगराम किया जादा इतना के विद्धा यह बस आप फिंगर टच कर सकें लाँ हुना वहाँ में नहीं OM अभीत तो यह बतकर आफने धियान रखना है को बॐस्टा कर लिए और देख सकते हैं पहले जब हमने कचोरी आट की थी फ्राय करने के लिए तो बिल्कुल भी बवल्स नहीं आ रहे थे मतलब कि ओल गरम नहीं था बिल्कुल धीमा सा हलका सा गराम होना चाहिए अब आप देख सकते हैं कचोरी पर बवल्स आने लग जुके हैं तो अब इन्हें हम पलट लेंगे बिसमेलाय राख माल रही एकीन माने यह बहुत ही जब दस सी बनती हैं कचोरी बहुत ही आसानी से अब गर में बना सकते हैं अगर अभी की सिस्टेटन ने कुकिंग करने स्टार्ट की है अगर वो कचोरी बनाना चाहती है तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं अब माशला आप दिख सकते हैं इन पर प्यारा से खुबसूरत सा गौर्डन कलर आना शुरू हो चुका है अब यह अच्छी तरह से फ्राय हो चुकी है अब यह निकाल लेंगे चनी की मदद से और एक्ट्रॉल जाड लेंगे अगर आपको रेसीपी स्टेच पर थोड़ी सी भी अच्छी लग रहे है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल को जबर प्रेस कीजिए आने वाली न्यू रेसीपी का नॉटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगा इसमें लायर राफ माल रखीम अभी निकालेंगे एक प्लेट में इसी तरह से हम दूसरी का चोरिस भी फ्राइ करेंगे और फाइनली डिशाओट कर लेंगे तो माशला सुभान अल्ला बहुत ही जबदस्त और मजदार कीमा का चोरिस को हमने डिशाओट कर लिया है माशला आप देख सकते हैं कितनी लच्छेदार बनी हैं कितनी जबदस्त यकीन माने इतनी जबदस्त हैं कि मुह में जाते ही यह गुल जाती है आपने भी इन लच्छेदार कीमा का चोरिस को जरूर ट्राय करना है, बहुत ही जबदस बनती हैं, यकीन माने बच्चे तो जबदस खाएंगे, क्योंकि बच्छे अकसर लच्छेदार पडाटे बहुत जबदस खाते हैं, तो ये भी एक तरह से लच्छेदार ही हैं, जो के ब मिलेंगे, अपने और अपने प्यारों का रखें, बहुत जबदा ख्याल, थेंक्स वर वाचिंग, अलाफीस,